नमस्कार साथियों, UpscMaster में आप सभी का स्वागत है। इस लेक्चर में हम ब्रीफली डिस्कस करेंगे लिव इन रिलेशनशिप की वैधानिकता पर, जानेंगे हर लिहाज से चर्चा में क्यों है, भारत में लिव इन रिलेशनशिप की स्थिति को चर्चा करेंगे, इस संबंध में कानूनी विकास, और जानेंगे इस संबंध से जन्मे बच्चों की वैधानिक स्थिति, और अंत में चर्चा करेंगे हम निष्कर्ष पर। मेरा नाम है मनोज कुमार और आप मुझे फॉलो कर सकते हैं फेसबुक, इंस्टाग्राम और ट्विटर पर भी, जिनके लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए हुए हैं। अभी हाल ही में सर्वोच्च न्यायालय ने हिंदू परिवारों में संपत्ति के बंटवारे के संबंध में एक महत्वपूर्ण फैसला देते हुए कहा है कि बिना शादी के लिव इन रिलेशनशिप में रहने वाले दंपत्ति की जो संतान है उन्हें भी पारिवारिक संपत्ति में हिस्सा मिलेगा। इस निर्णय के द्वारा सर्वोच्च न्यायालय ने केरल हाईकोर्ट के उस आदेश को रद्द किया है जिसमें एक व्यक्ति को संपत्ति के अधिकार से इसलिए वंचित कर दिया गया था क्योंकि वह अविवाहित दंपति का बेटा था। जस्टिस एस अब्दुल नज़ीर और विक्रम नाथ की बेंच ने कहा है कि उस लड़के के माता-पिता लंबे समय तक एक विवाहित जोड़े की तरह रहे हैं, इसलिए उसे पैतृक संपत्ति में हिस्सेदारी से मना नहीं किया जा सकता। बेंच ने कहा कि यदि एक पुरुष और महिला पति पत्नी की भांति लंबे समय तक एक साथ रहे हैं तो उन्हें भारतीय साक्ष्य अधिनियम 1872 की धारा 114 के तहत विवाहित जोड़ा ही माना जाएगा। देख लेते हैं भारत में लिव इन रिलेशनशिप को। वर्तमान में लिव इन रिलेशनशिप को परिभाषित करने वाला कोई स्पष्ट कानून नहीं है। हालांकि इस तरह के संबंध पर कोई कानूनी प्रतिबंध भी नहीं है और यह अपराध भी नहीं है, परंतु सर्वोच्च न्यायालय ने अपने कई निर्णयों में लिव इन रिलेशनशिप को मान्यता प्रदान की है। कनाडा, अमेरिका, चीन जैसे कुछ देशों ने समझौते और पंजीकरण के माध्यम से लिव इन रिलेशनशिप को कानूनी मान्यता प्रदान की है, परंतु अभी भी भारत में ऐसा नहीं है। लिव इन रिलेशनशिप अब भारतीय समाज के उच्च वर्गों के बीच एक स्वीकार्य विकल्प बनता जा रहा है, परंतु भारतीय समाज का मध्यम वर्ग और निम्न वर्ग अभी भी सामाजिक दबाव के कारण इसे सामाजिक रूप से स्वीकार्यता प्रदान नहीं करता है। इस संबंध में पार्टनर से किसी औपचारिक प्रतिबद्धताओं की आवश्यकता नहीं है, जैसे शादी में ज़रूरी होता है कि परिवार के साथ रहा जाए और शादी की जाए, यहाँ ऐसी कोई अब बाध्यता नहीं है। हालांकि इसकी कुछ कमियां भी हैं, चूँकि इस प्रकार के संबंध में दंपत्ति को कोई कानूनी अधिकार नहीं है, इसलिए उनका जीवन अलगाव से भरा रहता है। ये नहीं होता कि संबंध कब तक चलेगा, है तो अब तक, नहीं तो 10 मिनट में समाप्त होने की स्थिति बनी रहती है। यद्यपि भारत में लिव इन रिलेशनशिप के संबंध में कोई कानूनी प्रावधान नहीं है, परंतु फिर भी हाल के कुछ वर्षों में इसे कानूनी संरक्षण प्रदान करने की मांग लगातार बढ़ती जा रही है। पिछले कुछ वर्षों में अनौपचारिक संबंध को कानूनी रूप से औपचारिक स्वरूप प्रदान करने की दिशा में कुछ प्रगति भी दिखाई दी है।
इसके संबंध में अगर हम कानूनी विकास को देखें तो कुछ बिंदुओं के माध्यम से समझा जा सकता है। मालिमत समिति जिसने 2003 में अपनी रिपोर्ट प्रस्तुत की थी, उसमें यह सुझाव दिया था कि सीआरपीसी की धारा 125 में पत्नी शब्द की परिभाषा में संशोधन किया जाना चाहिए और उसमें ऐसी महिला को भी शामिल किया जाना चाहिए जो काफ़ी लंबे समय से किसी पुरुष के साथ पत्नी की तरह रही हो। लिव इन रिलेशनशिप में रहने वाली महिलाओं की सुरक्षा के लिए 2008 में राष्ट्रीय महिला आयोग की एक रिपोर्ट में भी इसी प्रकार की मांग को दोहराया गया था। सर्वोच्च न्यायालय ने 1978 में बंदी प्रसाद बनाम उपनिदेशक चकबंदी मामले में ये निर्णय दिया था कि भारतीय संविधान का अनुच्छेद 21 सभी नागरिकों को जीवन और व्यक्तिगत स्वतंत्रता के मौलिक अधिकार की गारंटी देता है। इसको ध्यान में रखते हुए लिव इन रिलेशनशिप भले ही रूढ़िवादी समाज की नज़र में अनैतिक हो, परंतु इसे कानून की नज़र में अवैध नहीं ठहराया जा सकता। तुलसा बनाम दुर्गाटिया 2008 के मामले में सर्वोच्च न्यायालय ने कहा था, जब एक पुरुष और एक महिला लंबे समय तक एक साथ रहने का फैसला करते हैं तो उन्हें तब तक विवाहित माना जाएगा जब तक कि इसके विपरीत कोई ठोस सबूत ना हो। एस खुशबू बनाम कन्यामल वाद 2010 के मामले में, जो मामला संबंधित है दक्षिण भारत से और जहां एक अभिनेत्री जिसका नाम खुशबू है, उसने लिव इन रिलेशनशिप को सपोर्ट किया था और उनके खिलाफ 22 याचिकाएं कोर्ट में आ गई थी। सर्वोच्च न्यायालय ने कहा था कि यदि दो वयस्क एक साथ रहते हैं तो यह गलत कैसे हो सकता है। 2010 में मदन मोहन सिंह बनाम रजनीकांत मामले में सर्वोच्च न्यायालय ने कहा था कि लिव इन रिलेशनशिप को अगर लंबे समय तक जारी रखा जाता है तो इसे दोनों पक्षों के बीच विवाह की तरह ही माना जाएगा। और इसी वर्ष आलोक कुमार मामले में भी दिल्ली उच्च न्यायालय ने कहा था कि लिव इन रिलेशनशिप वैध है, कानून की दृष्टि से यह अपराध नहीं है। अब देख लेते हैं लिव इन रिलेशनशिप से जन्मे बच्चों के अधिकार क्या हैं। इस संबंध में भी न्यायपालिका ने कई मामलों में महत्वपूर्ण निर्णय दिए हैं। उन्नीस सौ तिरानवे में एसपीएस बाला सुब्रमण्यम बनाम श्रुतियान मामले में सर्वोच्च न्यायालय ने कहा था कि यदि कोई पुरुष और महिला एक ही छत के नीचे कई वर्षों तक एक साथ रहे हैं तो उन्हें भारतीय साक्ष्य अधिनियम अठारह सौ बहत्तर की धारा 144 के तहत माना जाएगा कि वे पति पत्नी के रूप में रहे हैं और उनकी संतान को नाजायज नहीं माना जाएगा। नाजायज नहीं माना जाएगा मतलब पारिवारिक संपत्ति में उन्हें वही अधिकार होंगे जो किसी शादी से उत्पन्न संतान से होते हैं। 2007 में सर्वोच्च न्यायालय ने डिम्पल गुप्ता बनाम राजीव गुप्ता के मामले में कहा था कि यदि किसी अवैध संबंध से कोई संतान जन्म लेती है तो सीआरपीसी वन उन्नीस सौ तिहत्तर की धारा 125 के तहत ऐसी संतान भी भरण पोषण की अधिकारी होगी। और तुलसा बनाम दुर्गाटिया के मामले में सर्वोच्च न्यायालय ने कहा था कि लिव इन रिलेशनशिप से जन्मे बच्चों को नाजायज नहीं माना जाएगा, मतलब उन्हें वो सब अधिकार प्राप्त होंगे जो होने चाहिए।
विधि बनाने का अधिकार विधायिका को होता है, परंतु उच्चतर न्यायपालिका द्वारा दिए गए निर्णय भी विधि का ही रूप होते हैं। वर्तमान समय में जब आज लिव इन रिलेशनशिप एक स्वीकार्य विकल्प बनता जा रहा है, तो विधायिका को इस संबंध में कठोर कदम उठाने की आवश्यकता है। उम्मीद है कि आप समझ पाए होंगे legality of live in relationship जो भारत के संदर्भ में है। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, महाशक्ति भारत।